Hello my dear students, how are you? Welcome back to your math class. Today we are going to do chapter number 13. Chapter number 13, money. Chapter कानियों क्या है? Money. So, all the students open your discovering book, page number 184, 185. Chapter 13, chapter कानियों क्या है? Money. तो वैसे तो हमने ये money वाला topic कर लिया था, लेकिन दुआरा से फिर इसको revise करेंगे. तो चलिए, start करती है. सबसे पहले हम इसके new words को देखें. New words में देखिए आप, अब ये देखिए, यहाँ आपको note दिखाई दे रहे हैं. ये कितने का note है? 100, 50, 20. तो इनको क्या बोलती है? Notes बोलती है. ये क्या है? Notes. Note है ये. ये क्या है? हमारे note है. इसी तरीके से आप देखिए. 1, 2, 5. ये क्या है? Coins है. इन्हें क्या बोला जाता है? Coins बोला जाता है. जिन्हें हम चिल्लर भी बोलती है. है ना? Next. रुपे. तो ये हमारे जो आर लिखा हुआ है, र लिखा हुआ है. इस तरीके से रह लिखा हुआ है. ये क्या है? आर जो है. आर जो है? सेंबल है. तो ठीक है. यानि 10 रुपीज के आगे ये देखिए. रुपीज 10. रुपीज 10. ये 10 रुपीज का नोट है. Next. ये क्या है? देखिए. 50 पेसे. क्या लिखा हुआ है इसमें? P. A. I. S. E. पेसे. तो ये क्या है? 50 पेसे का कोईन है. तो इन्हें पेसे बोलते हैं और ये क्या है? नोट है. यानि रुपे है. ये क्या है? रुपे और ये पेसे. इन्हें कोईन बोलते हैं कोईन्स और ये होते हैं जो कागज के बने होते हैं नोट होते हैं और जो एंटल के बने होते हैं वो क्या होते हैं कोईन्स होते हैं ठीक है तामबे के में अटल के लोगे कही स्थी किसे बने होते हैं मिक्सप करके बनाए जाती है तो वह होते हैं कोईन्स coins और जो कागज की बने होती हैं उन्हें बोलती हैं note ओके तो इतना तो आप जानती हो सभी जानती हैं ये बात next page number 185 page number 185 पे देखिए first topic है हमारा coins c o i n s coins c o i n s यानि coins coins की बात करेंगे the money money यानि currency इसे भी क्या बोलते हैं currency भी बोलते हैं the money or currency used in India is known as rupee and is denoted as rupee इस तरीके सिर्स को denote किया जाता है यानि note किया जाता है इस तरीके सिर्स से लिखा जाता है किसको रुपे को तो रुपे के लिए यह हम सेंबल का यूज करती हैं इस तरीके सिर्स जब भी आप हैं मालों आप question करोगे तो उसमें सबसे पहले अगर आपके पास है वन रुपे हैं तो आप कैसे लिखोगे इस तरीके से रहा बनाओगे उसके उपर यह लाइन लगाओगे और फिर क्या लिखोगे वन तो इसका मितलब क्या हुआ रुपे वन ठीक है अब देखिए सबसे पहले यह हमारा टूपी क्या है coins क्या है तो यहां देखिए coins दियो ही है यह कितने का coin सा देखिए 50 पेसे 50 पेसे का coin है next 1 रुपे 1 coin रुपे 1 रुपे का coin है और यह रुपे 2 coin तो रुपे का coin है अब यह देखिए इसमें इयर भी डावा हुआ 2005 2005 में यह बनाया गया है किसको तू रुपे का यह जो철 का coin है fácil इसको 2005 में बनाया गया है किस एर में बनाए 1002 में तो यह जो क्या है इंकी सेव गैर्ए चेंज होती रहती है और इनके शेलिज किसको ओडर, किस की मत-का ओडर से की जाती है यानि जो गवर्णर होता है इसके साथ-साथ– इन्वे जुए इइन कर।सी का जो गवर्णर है उनके ऑडर पी चेंज हो जाती है औ और साथ में क्या होता है उनकी स्टेम्प भी लगती है उनकी स्टेम्प यानि उनकी सिगनेचर होंगे तभी यह मानने होंगे वरना नहीं मानने होंगे ऐसे तो हर कोई बना लेगा ऐसे वले नोट लेकिन क्या होता है जब तक रुपे फाइब फॉइन यह कितने का कोईन है फाइब इसका रुपे 10 कोईन, यह 10 रुपेज का कोईन है ठीक है, तो इस तरीके से यह कोईन होती है next एक चीज और देख लिखी हो, यह देखिए when we go for shopping, we need money to buy things we use notes and coins to pay the shopkeeper shopkeeper हम जब हम बजार में जाते हैं यह वात मैंने आपको बताई थी ना कि के जप हम बजार में जाते हैं तो क्या होती है कुछ चीजे लेने के लिए जाथे हैं money की जुरूर्द होती है और जो हम मनी है वो कैसे धेते हैं शोग把 को या तो node या फिर coins देकर उनको pay करते हैं pay यानि payment देते हैं उसके प्राइज का प्राइज देती हैं उसका जो भी हमारा खर्चा हम करते हैं जो भी चीज लेती हैं उसके पेसे देती हैं बिना पेसे के कोई भी चीज हम नहीं खरीद सकते हैं ठीक है next कोईन के कितने faces होते हैं two heads and tails head and tails head होता है और tails होता है तो मैंने आपको कल बताया था ना कि head or tails के बारे में जिसे की cricket का मैच होता है head or tail का मतलब क्या होता है कि कोण से side को head बोलती है कोण से side को tails बोलती है कोण से heads बोलती है ठीक है the face that has number written on it जिस side बी number लिखा होता है coin के is called tails उसी क्या बोला जाता है टाय्स बॉला जाता है यह देखी यह जो नम्पर लिखा है निए यानि बन डूपीज का कोईव जो भी लिखाओ जो भी नम्पर लिखाओंगा वह साइड क्या होगा ट्या Pete श्रय कह साइड एट किसे बोलती है दा-फेस the face with the picture is called heads this side picture होती है ना हमारे national symbol की picture होती है तो उसके वो उसकी side को heads बोलती है ठीक है तो ये चीज आपने mind में रखनी है ओके नाव page number 186 page number 186 पे practice zone first identify the following coins नीचे जो ये coins दियो है इनको आपने identify करना है और बताना है कि कितने का coin है तो ये क्या है 50 पेसे तो यहाँ आप क्या write करोगे 50 पेसे इस तरीके से आपने यहाँ write करना है 50 पेसे पूरा भी लिख सकते हूँ पेसे ओके next रुपे 2 तो यहाँ क्या write करेंगे रुपे 2 रुपे 2 रुपे 2 अब यह कितने का coin है रुपे 1 रुपे 1 next रुपे 5 next रुपे 10 तो इस तरीकी से आपने यह practice zone 1 complete करना है नेक्स्ट नोट की बात नोटों की बात हो रही है नोट कौन से होते हैं जो कागज की बने होती हैं आप यह देखें कितने का नोट है यह 5 रुपीज कितने का 5 रुपीज का नोट है next 10 रुपीज यह कितने का नोट है 10 रुपीज का नोट है आप सभी जानती हो इन नोट उसके बारे में जानती हो ना आपके पास भी रखे होएंगे गुल्लक में आपने सेव करके रखे हुए होंगे next 20 रुपीज 20 रुपीज यह रुपे 20 नेक्स्ट 50 रुपेज यह 50 रुपे पचास रुपे का नोट और आप जो करंट में चल रहा है वो केसी कलर का है ग्रीन ग्रीन कलर का है ना 50 रुपीज का नोट है कल वाली वीडियो में मैंने 50 रुपीज का नोट दिखाया था तो आप वहां कल वाली वीडियो में जाके न्यू जो क्रंट में 50 का नोट चल रहा है वो आप देख सकती हो ठिक नेक्स्ट ये कितने का नोट है देखिए 100 रुपीज कितने का 100 रुपीज राइट क्या लिखा इसमें लिखा क्या हुआ है 100 रुपीज ये जो पुराना नोट है अभी भी चल रहा है वेशे तो ये पुराने टाइम का नोट है अभ आपको ओरिजिनल नोट दिखा देती हूं ये तो पिचर मी ये दिख़िए ये मेरे पास ओरिजिनल नोट हेंडर्ड रुपीज का कितने का यह हेंडर्ड रुपीज का है ना दिखाई दे रहा है आपको आपको आपने निया जो नोट है वो इस तरीके का है हेंडर्ड रुपीज का नोट है इस तरीके का है न्यू जो अभी न्यू चला है यह देखिए यह हेंडर्ड रुपीज है न तो ये new note है, new currency है इंडिया की, है न, 100 रुपे, ये देखी दोनों साइड से आपको दिखाए दे रहा है न, अब इसमें देखो क्या लिखा हुआ है, ये 2018 में बना है, ये 2018 में बनाया गया था, ये 2018 से start है, और जो old पुराने वाला है, इसमें देखते हैं, सन दिखा हुआ है क्या, yes, ये रहा 2010 में, ये 2010 में बना है ये वाला note, और ये 2018 में बनाया गया है, यानि 2018 से चलू किया गया है, इस तरीके का note, 100 रुपीज का, ठीक है, तो आपने ये दिखार रखना है, ओके, next, अब देखे, एक चीज और दिखाई हुई है, इसमें, क्रंसी note है, क्रंसी का जो नोट है, कैसा होता है, अब क्रंसी note है, अब देखे, ये क्या है, देखे, इसमें भी लिखा हुई है, बारतिया रिजर्व बैंक, अब यहाँ, देखे, माहतमा गान्दी, यहाँ, इसमें, साइड चेंज कर दीना, बस थोड़ा बोच चेंज होता रहता है, चेंजिज क इंडिया, सिगनेचर किसके होती है, रिजर्व बैंक उफ इंडिया, रिजर्व बैंक उफ इंडिया के जो गवर्नर होती है, उसका सिगनेचर होता है, किसमें, नोट पे, वैसे तो कोई भी बना सकता है, नकली नोट भी आते है, लेकिन उसके सिगनेचर नहीं होते है, इस वैलियो नहीं होती. तो यहां देखिये, सिकनेचर की हुई हैं किसके रिजार बेंकरॉफ इंडिया के जो गवर्नर हैं उनकी. यहाँ इनके सिकनेचर हैं. अभ यह क्या है? फेस ओप महतमा गांदी. यह किसका फेस है? महतमा गांदी का. जिने हम बापू भी कहती हैं फादर ओफ नेशन फादर ओफ नेशन भी कहा जाता है ना किसको महतमा गांदी को और इनकी जो जैनती हम बनाती है कम बनाती है 2nd October को 2nd October को हम इनकी जैनती भी celebrate करती है जो हमारा National Festival है Next है National Semble of India National Semble National Semble है ये हमारा इंडिया का National Semble है इसमें देखिए आपको ये National Semble भी बोलते हैं इसके ये देखिए इसमें 30 जेर दिखाए दे रहे हैं आपको तो ये 3 नहीं है इसके 4 आईए एक दूसरे के पीछे पीट करके खड़े हुए होते हैं ठीक है दो ये है हमारे National Semble of India ठीक है और ये मात्मा गांदी का फेसिज है अब नोट की दूसरी साइड में क्या होता है वेल्यू ओफ दा नोट रिटन इन 15 लेंगवेज 15 लेंगवेज में अब यहां क्या होता है नोट की दूसरी साइड में क्या है नोट की वेल्यू लिखी होती है कि वेल्यू ओफ नोट रिटन इन 15 लेंगवेज कितनी लेंगवेज में 15 लेंगवेज में इसकी यानि 15 का मतलब क्या था 15 लेंगवेज में इसकी वेल्यू लिखी होती है नोट की ठीक है तो इस तरीके की होती है नोट यानि क्या बोलते हैं क्रंशी बोलते हैं अब आप अपने न्यू वाल नोट देखे लीजिए न्यू नोट जो हमारे क्रंट में जो चल रहा है न्यू हेंडर्ड रुपीज का नोट ये देखिए इसमें एक साइड क्या लिखा हुआ है स्वच बारत एक कदम स्वच्ता की और बारती है रिजर्व बैंक रुपीज हैंडर्ड कितने का है रिजर्व वेंक ओफ इंडिया किसका बनाया हुआ है ये नोट है रिजर्व वेंक ओफ इंडिया अब यहां देखे यहां एक पिच्चर बनी हुई है मात्मा गांदी की जगए यहां इस साइड में क्या एक पिच्चर बनी हुई है तो किसकी बनी हुई है रानी की बाव रानी की बाव एक स्थल है जिसके बारे में यहां बताया गया है जो राजस्तान का मुख्य स्थल है 13 14 15 total 15 लेंग्वेजिज लिखी हुई है इसमें है ना सभी लेंग्वेज में यहां इसकी वेल्यु लिखी हुई है नोट की ठीक है अब यहां इस साइड देखिए महतमा गांदी की पिचर भी है यहां रुपे महतमा गांदी नेम भी लिखा हुआ है और यहां आपको सिगनेचर मिलेंगे यह सिगनेचर के रिच्ट फेंगवेल्यौवर्ट को मैंने वाली वीडियो में आपको यह बताया था तो आप पिछे गल वाली वीडियो में जाकर इसे संब्रेंट कर सकती हो कि अभी बारत के करंट में जो इंडिया के हैं रिजर्ब वेंग के गवर्नर कौन है तो आप देखिए ये क्या उन्षा नोट है फाइव हेंडर का फाइव हेंडर का नोट है ये कितने का है फाइव हेंडर का आप देखिए इस नोट के भी अब यहां ये देखिए क फोट की पिच्चर है 500 रुपे यह वो सेम चीज आ गए लेंग्वेजिज आ गई यह निए 15 लेंग्वेजिज है यह मातमा गांदी का पिच्चर आ गया फोटो की हुई है उसके में मातमा गांदी की पिच्चर प्रिंट की हुई है अब इसमें यहां देखिए मैं धारक को 500 रुपे अदा करने का वचन देता हूँ तो यहां यह लिखा हुआ असपत लिखिए यह किसके द्वारा गवर्नर द्वारा तो यहां देखिए गवर्नर का क्या नाम लिखा हुआ है देखो यहां पड़ो दिखाई देरा एक मिनिट पुर्चीत, एक मिनिट, येस, ससी कांत दास, ये देखी नेम लिखा हुआ न, ससी कांत दास गवर्नर, तो ये ससी कांत दास जो है, अभी हमारे करंट में इंडिया के गवर्नर है, इंडियन करंशी के क्या है, गवर्नर है ससी कांत दास, ठीक है, तो ये चीजें आपने माइं में रखनी है तो यह था हमारा टोपिक आज का जो नोट और इनसे रिलेटेड एक नोट और दिखा देती हूं आपको यह देखिए बड़ा नोट है तो यह देखिए कितने का नोट है आप बता सकती हो इसको किया गया है अब यहां देखिर मंगल यान मंगलियान के पिच्चर प्रिंट की हुई है मंगलियान यानि अकास में जो मंगलियान है उसकी पिच्चर पेश्ट की हुई है यान जो बेचा था हमारे इंधिया ने तो उसकी पिच्चर प्रिंट की हुई है मंगलियान की ठीक है यह 2000 का नोट है ठीक है अब आपको पता चल होती है किसमें नोट में तभी उस नोट की वेल्यू होती है वरना उसकी कोई वेल्यू नहीं है यह चीज आपने ध्यान में रखनी है अगर आप से पूछा जाए कि जो नोट है उसमें कितने लेंगविज हृँ और महतमा गांदी का पिचर भी महतमा गांदी का चेरा भी उसमें मिल जाएगी तो तो इस तरीके से आपने ये द्यान में रखना है नेक्स्ट प्रेक्टिस जोन टू आइडेंटिफाइड आइडेंटिफाइड करना इन नोट को और इनके नेंग दिखने हैं कि ये कितने का नोट है तो आप इसे कम्प्लीट कर लीजिएगा प्रेक्टिस जोन टू आप कम्प्लीट करना है आपको होमवर्क में ये आपका होमवर्क रहेगा ठीक है तो इसे आप होमवर्क में कम्प्लीट करोगे ओके ओके थेंक्यू